एक देशा से एस्टोनिया लाति या लिठुवानिया ये बिलरूस राजधानी मीट इसका क्या है में ये है मोल्डोवा और ये वह वाला एरिया यूकरेन अब हम बेसिख आपको बताने जा रहे है है यूकरेन के बारे में देखिये देखिए यह जो यूक्रेन है ना जब USSR टूटा था तो सबसे ज़ादे रूस को लॉस हुआ था तो यूक्रेन टूटने से हलाकि और भी देशर को टूटने से लॉस हुआ था लेकिन यूक्रेन बहुत ही ज़ादे इंडस्ट्रियल एरिया था तो यूकरेन जब टूटा ना तो रूस को बहुत जादे लास हुआ था लेकिन फिर भी रूस जो था ये रूस ये कोसिस कर रहा था कि ये लोग रूस के फेवर में ही रहे हैं लोग ये क्या रहा है रूस के फेवर में ही रहे लेकिन यूकरेन धीरे धीरे यूरोप के फेवर में चला गया चलिए सैन मारीनो पूछ रहे हैं कौन सा देशा अभी बता देशा अभी अलग से छोटकन छोटकन को बताएंगे पहले यहां देख लिए चोटे चोटे तीन चाथ देश हैं उनके बारे में एक ही बार में अलग से दिखा देंगे ये यूक्रेन है यूक्रेन की राजधानी कीव है यूक्रेन की राजधानी कीव है यूक्रेन की ऊपर मिले के कीव इसकी राजधानी यहाँ पर एक बहुत बड़ा परमाडू रियक्टर लगाए गया था जिसका नम था चर्णोवियल परमाडू रियक्टर सहर का नम था चर् पर्माडू बम जब फटता है न तो लोगों को लगता है कि पर्माडू बम तहलका मचाता है कोई तहलका नहीं मचाता है पर्माडू बम फटता है तो आवाजों सुना ही नहीं देता है कुछ खास नहीं होता है बेन पर्माडू बम एक पर दूसान का नहीं मैं कोरोना वाइरस देख रहे हैं कोरोना वाइरस दिखता है कि यहां कोरोना वाइरस है नहीं वैसे ही समझेए कि पर्माडू बम होता है प परमाडू बम फटा था वो हो बहुत गड़ा हो गया है घरे आएंगे तो मर जाएंगे फेपड़े को जाएगा क्योंकि वहां के हवाएं पर दूसीत हो जाती है वो रेडियो एक्टिव हो जाती है और रेडियो एक्टिव किरणों से अलफा गामा रेज निकलते हैं अलफा आख साता है यहां कंट्रोल से बाहर हो गया जिस वजह से यह इस परमाडू बं बन गया और पूरा तरा से pollution फैल गिया है चारो और से बहुत सारे लोग मरे थे इस घटना को चर्मनोवियल परमाडू रियक्टर करते हैं ऐसे ही घटना जापान में हुई थी 1911 में आज से 9 साल पहले आप नाम बताइए उसका कमेंट करके 1911 में जो दुर घटना हुई थी उसका नाम बताइए 1911 की घटना का नाम बताएए फुकुसीमा वेरी गुड बताया थे आप लोगो फुकुसीमा परमाडू रियक्टर फुकुसीमा परमाडू रियक्टर चलिए अब यहाँ मेरी और ध्यान से देखिए अपना अपना नक्सा खोली है यूक्रेन देखिए यूक्रेन का एक नीचे की भाग में अपना अपना नक्सा जल्दी जल्दी एटलस खोलेंगे लोग एटलस में यूक्रेन का हिस्सा देखिए यूक्रेन में एक नीचे से एक island होगा जिसका नाम होगा आपको, देखें, यूक्रेन के नीचे एक छोटा सा राज होगा जिसका नाम होगा क्रीमिया, देखें, क्रीमिया होगा यहाँ पर, क्रीमिया, यूक्रेन के नीचे एक छोटा सा island होगा क्रीमिया, जल्दी देखें, किते लोग को मि क्रीमिया देखिए क्रीमिया अरे नीचे साइड में समूंदर के क्रीमिया किस सागर में है काला सागर और एजोब सागर के बीच में होगा क्रीमिया काला सागर और एजोब सागर के बीच में कौन सा जग होगा क्रीमिया काला सागर और एजोब सागर के बीच में होगा क्रीमि काला सागर और एजोब सागर के बीच में कौन सा जगा होगा क्रीमिया होगा क्रीमिया काला सागर और एजोब सागर के बीच में क्रीमिया होगा किसी को कोई दिक्कत नहीं है काला सागर और किसके बीच में एजोब सागर के बीच में क्रीमिया क्रीमिया यूक्रेन का था क्री यूक्रेन राज में इसको तो उसने अपना इस्टेट बना दिया था लेकिन जब यूक्रेन अलग हुआ astronauts ना तो वो क्रीमिया को लेकर अलग हो गया और बाद में यूक्रेन जो है इुरोप के फेवर में चला गया European Union में तो रूस गुसिया गया 2014 में, 2014 में रूस उठा तो क्रीमिया पर हमला कर दिया और ये 2013-2014 के क्रीमिया लड़ाई में उठा के इसने अपने अंडर में ले लिया, तो अभी question पुछेगा आप लोग से, क्रीमिया संकट किन दो देशों के बीच में है, तो यूक्रेन और रूस क आगे देखें, ये वाला हो गया, रूस वाला इरिया, ये मॉल्डोवा कुछ खास नहीं है यहाँ पर, ये आपका यूक्रेन हो गया, ये बेला रूस हो गया है, अब जलते हम लोग रूस के बारे में पढ़ने हैं, रूस सब्सुरा बहुत बढ़ा है, एक बार आप उसके इस हिस्सा को यूरोप में पढ़ेंगे, इस हिस्सा को किस में पढ़ेंगे, यूरोप में और बाकी वाले हिस्सा को हम किस में पढ़ेंगे, एसिया वाले में पढ़ेंगे, तो पहले हम लोग यूरोप वाला हिस्सा देख लेते हैं, रूस की राजधानी मॉस्को जो है, व नहीं मिला इस्टेपी एक मरुवस्थल है यूक्रेन में एक मरुवस्थल है जिसका नाम है इस्टेपी मरुवस्थल ये रूस की राज़ानी क्या है मॉस्को रूस की राज़ानी क्या है मॉस्को मिल गया मॉस्को से उपर एक सहर मिलेगा आपको सेंट पीटर्जबर्ग इसका पुराना नम कालिंगराट था रूस का सबसे बड़ा सहर है सेंट पीटर्जबर्ग इस्टोनिया के एकदम करीब मिलेगा सेंट पीटर्जबर्ग देखिए फटा फट सेंट पीटर्जबर्ग मिल गया सेंट पीटासबर्ग सेंट पीटासबर्ग सेंट पीटासबर्ग स्क्रीन की ब्राइटनेस कम कर दे अब ये जादे हो गया सैंट पिडरजबर्ग मिल गया रूस का सबसे बड़ा सार सेंट पिडर्जबर्ग सेंट पिठर्जबर्ग का नाम क्या है कालेन गराड कितने लोग को याद है अभी तक कि इसी का एक छोटा सा यहाँ पर कालेंगराड था लिथुवानिया के नीचे लातिविया लिथुवानिया यह था ना एस्टोनिया लातिवी लिथुवानिया इसके नीचे कालेंगराड था तो इसका नाम है कालेंगराड और इसका नाम है लेनिंगराड इसका नाम है आपको मिल जाएगा लिथवानिया की नीचे आप लोग को जब बाल्टिक डेस पढ़ा रहे थे तो बहुत से लड़कों ने उस टाइम ही इसको खोज दिया था यह वाले एरिया को यह जगा कौन सा हो गया आपका का यह कालेंग्राड और इसका सेंट पीटर्सबर्ग का पु है मुर्मुस्क सुरूस का सबसे उपर ही भाग मिलेगा मुर्मुस्क सबसे उपर देखेंगे मुर्मुस्क सबसे उपर मुर्मुस्क मुर्मुस्क एक ऐसा बंदर का है कितने लोग बता सकते हैं मुर्मुस्क पे बरफ पढ़ता होगा यह नहीं मुर्मुस्क क्या समुंदर के पास बर्फ पढ़ता होगा या नहीं भई पढ़ेगा ही कहें एकदम जरूर पढ़ेगा पढ़ता होगा जेलूइन बात है लेकिन यहाँ क्या पानी देखिए पूरे जगा का पानी बर्फ बन जाता है यहाँ का पानी बर्फ नहीं पढ़ता है क्योंकि एक समुदरी जलधारा आती है जो इसको गरम कर देती है अब ये UPSC में कोश्चन पूछा था कि समुदरी जलधाराओं की योग के बारे में बता है ये 25 नमबर का कोश्चन आता है UPSC में ये को कोश्चन लिख दी है 25 नमबर फरिया गया तो मेंस्वा में तो और अच्छा खासा नमबर मिलता है तो ये जो जगह है ये मुर्मुस्क है ये रूस के उपरी भाग का एकलौता ऐसा बंदरगा है जहां पर बर्फ नहीं जमता है बाकी रूस के सारे बंदरगाहों पर बर्फ जम जाती है इतना तो याद होगए आप लोगो मुर्मुस्क अब ये देखिए मुर्मुस्क के नीचे एक सागर होगा सफेद सागर देखिए द्यान से देखिए सफेद सागर मुर्मुस्क के नीचे एक सागर होगा सफेद सागर सबसे मीठा पानी सफेद सागर क्या है मीठा पानी का मतलब साफ पानी सफेद सागर सफेद लिखाओगा इंगलिस वाले क्या देखेंगे यह है जगा रूस का यहाँ पर मिलेगा आपको सफेद सागर या वाइट सी सफेद सागर या वाइट सी सफेद सागर या वाइट सी मिल गया फटाफट अंसर देखेंगे लोग मिला कि नहीं मिला सफेद सागर हो गया आगे बढ़े हैं किसी को कोई दिक्कत नहीं तो ये वाला जगा कौन सा हो गया मुर्मुस्क हो गया आगे बढ़ जाते हैं मुर्मुस्क ये सफेद सागर हो गया कुन सा सागर सफिन सागर राजधानी क्या इसका मॉस्को राजधानी मॉस्को देखिए रूस में यहां पर एक बहुत बड़ा परवत है जिसका नाम है आपका यूराल परवत रूस का या परवत का नाम क्या है यूराल परवत रूस में एक बहुत बड़ा परवत है यूराल परवत, यूराल परवत की इधर का एरिया जो है, ये कलाता है यूरोप, क्या कलाता है यूरोप, आप लोग फीजिकल नक्सा में देखिए, यूराल परवत मिलेगा, फीजिकल पता है न, फीजिकल किसे कहते हैं, जिधर पर पहाड परवत दिखाया गया रहता है, देखिए, पेज नमबर बता देते हैं, पेज नमबर 63 में है यूरोप, दिखे ध्यान से, पेज नमबर 63 में यूरोप है, यहाँ पर आपको एक लाल रंग का डॉटे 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 लाइन दिख रहे होंगे, यहाँ देखिए, लाल रंग का डॉट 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 करके दिखा रहा है एकदम जहाँ पेज खतम है उसी के पास मिलेगा है जहाँ पेज खतम हो रहा है इसी के पास यह red color का dot dot मिलेगा है जो Asia और Europe को लग कर रहा है ऐसे ही dot dot आपको page number 62 यानि 62 पर मिलेगा dot dot red line वहीं पर लिखाओगा यूराल परवत यूराल परवत उसके उस साइड एसिया और इस साइड यूरोप है यूराल परवत मिल गया कौन सा जगा है यूराल परवत सब लोग पटापट देखिए परवत का नाम यूराल परवत यूराल परवत पटापाट यूराल परवत हो गया अरे जो भी page पेज Paytm को भी Allow कर दिया रहे भाई Payment Gateway जो रहेगा वही Allow होगा आगे देखें मिल गया युराल परवत कौन सा ऐसा परवत है जो Asia और Europe को अलग करता है युराल परवत युराल परवत के पास एक नदी जाएगी उस नदी के नामे युराल नदी जिसको यूराल परवत मिल जाएगा वहीं पर आपको यूराल नदी मिल जाएगी यूराल परवत के बगल से एक नदी बहती है जिसका नामे यूराल नदी यूराल परवत के पास एक नदी बहती है जिसका नामे यूराल नदी मिल गया, लिखा यह नहीं, इजम नीचे लिखा यूराल नदी, देखे कहां पर लिखेगा, यह जो डॉट लाइन है ना देखे, यह डॉटेट लाइन को पकड़ते हुए एक दम नीचे आजिए गया, तो नीचे आएंगे तो लिखेगा यूराल नदी, जब कि यह नदी यूराल नदी नदी है यूराल नदी अब देखे इस यूराल परवत की उपर एक ठो समुंदर में द्वीप होगा आइलेंड होगा इस आइलेंड का नाम है नेवाया जमल्वा नेवाया जमल्वा नेवाया जमल्वा नेवाया जमल्वा नेवाया जमल्वा नेवाया जमल्व है कि अपने देश का जितना कचड़ा होता है जितना न्यूकिलियर कचड़ा होता है या जितने हानिकारक कचड़े होते हैं या दवाईयों वाला जो कचड़े होते हैं जो परदूसर फैलाते हैं इन सारे कचड़ों को ले जाके नेवाया जमेलिया द्वीप पर दफना देता है मिठी खोद के क्या करता है दफना देता है नेवाया जमेलिया पर देता है नेवाया जमेलिया पर देत यूराल परवत, अब हम रूस का वह हाग देखते हैं, जो एसीया में आता है, रूस का वह भाग जो एसीया में आता है, आगे देखें दरोगा वाला भैच मंडे से री स्टार्ट कर देंगे एक्छिली क्या था दरोगा वाला भैच वो important questions रहते हैं उसको पहले discuss करने का मतलब दिक्कत हो जाता है अब उसका जो आधा पार्ट बचा हुआ है उसको मंडे से स्टार्ट कर देंगे री स्टार्ट साम 6 बजे से चलिए अगला देखते हैं लोग दरोगा वाला मंडे से फिर से कर देंगे एसिया वाला भी यहां हम आपको पूरा रूस दिखा देते हैं जबकि आपके पास आधाई रूस दिखेगा आप अपना एसिया वाला रूस खोल लिए जहां पर आपको पूरा रूस मिलेगा अप अपने पेज की से खोल लिए एसिया वहां आपको बाकी का रूस मिल जाएगा हम तो यहां बना दिए हैं हमको तो रूस पूरा का पूरा एरिया मिल गया यह रूस पूरा मिल गए यहां पर इतना बड़ा है दुनिया का सबसे बड़ा देश कौन सा है रूस यूरोप में पड़ता है अद दुनिया का सबसे छोटा देश वेटिकन सिटी वो यूरोपे में पड़ता है यहां देखिए यह रूस हो गया यह कौन सा परवत हो गया यह परवत हो गया यूराल परवत अब इसके इधर जो रूस पड़ता है वो भले रूस का 70% एरिया है लेकिन इसकी राजधानी मॉसको किदर यूरोप में है इसलिए रूस को यूरोप का पान्टी गिना जाता है रूस को यूरोप की कंट्री उसका कलचर भी यूरोप से मिलते डिलता है दिखेगा न आपको ये वाला एरिया इसे हम लोग साइवेरिया कहते हैं ये टोटल एरिया क्या कहलाता है साइवेरिया क्या कहला है साइवेरिया साइवेरिया ठंड के लिए बहुत जाड़े भ्यानक फेमस है साइवेरिया किस लिए फेमस है ठंड के लिए साइवे प्रिया का सबसे बड़ा सहर कौन सा है बलादी वोश्टक देखे पड़ा पड़ जल्दी पड़ा जल्दी देखे बलादी वोश्टक सबको मिल गया मिल भी है बलादी वोश्टक एकदम नीचला सार बलादी वोश्टक कितने लोग बता सकते हैं अभी हाल ही में किस देश ने बलादी वोश्टक पर अपना दावा ठोक दिया था किस देश ने बलादी वोश्टक पर अपना दावा ठोक दिया था आली में किस देश ने ब्लादी वोश्टक पर अपना दावा किया चाइना चाइना ने बोला था वही चुट्टा को सब चीजे होकर अपन लगता है चाइना है समझा कि एक ने हम रहते तो कहते जिंग पिंग की मेरा रू मेरी है होके पतनी है पर दावा ठोक दोते लेके तू भागा है पागले फूरा उसका है आगे बढ़े किसी कोई दिकत नहीं ना साइवेरिया का सबसे बढ़ा सार कौन सा है ब्लादी वोश्टक है साइवेरिया का सबसे बड़ा सार कितने लोग बताएंगे साइवेरिया में ठंड पड़ता होगा या गर्मी साइवेरिया में ठंडी या गर्मी पटा पट अंसर दीजे साइवेरिया में ठंड पड़ेगा या गर्मी पड़ेगा साइवेरिया में ठंड पड़ेगा एगर भायान ठंड ठंड पड़ता है साइवेरिया में भायान ठंड ठंड पड़ता है साइवेरिया में बहुत भीस ठंड ठंड पड़ता है कितने लोग यह दिखा सकते हैं कि यह मासको के ऊपर यह वाला सहर कौन सा होगा मासकों के उपर कौन सार होगा से सुरह एको ट्रेन खुलती है कहा से खुलती है तो सेंट पीटल बॉक्स से खुलती है कहा से सेंट पीटल यहां से यह ट्रेन खुलती है और यह ट्रेन ऐसे जाती है यहां तक इस ट्रेन का नाम है Trans-Siberian Rail Mark इस Rail Mark का नम क्या है Trans-Siberian Rail Mark दुनिया का सबसे लंबा रेल मार्क क्या है Trans-Siberian Rail Mark अब ज़रा भारत को देखिए यहां से यहां तक भारत पूरा यहां से यहां तक में है दीखा आई यह रेल मार्क देखिए Trans-Siberian Rail Mark भारत को अगर इधर से इधर देखेंगे तो इतने में खतम हो जाता है चाहे उपर देख लिजे आप कस्मीर के इरिया में चाहे यहाँ पे और यह देखिए ट्रांसाइवेरियन इसकी लंबाई 9000 किलोमीटर है दुनिया का सबसे लंबा रेलमार्ग ट्रांसाइवेरियन रेलमार्ग ट्रांस का मतलब होता है इस पार से लेकर उस पार तक इस पार से उस पार को क्या कहते हैं ट्रांसाइवेरियन ट्रांसाइवेरियन रेलमार्ग किन दो सहरों को जोड़ती है इधर से सबसे बड़ा सहर, St. Petersburg, यूरोपी हिस्सा का सबसे बड़ा सहर, St. Petersburg, और इसका ACI हिस्सा का सबसे बड़ा सहर, Vladivostok, इन दोनों को जोडने वाले rail mark का नम क्या है, Trans-Sivarian Rail Mark, क्या है, Trans-Sivarian Rail Mark, अब देखिए, यहां मंगोलिया मिलेगा आपको, मंगोलिया, मंगोलिया के जस्ट उपर, रूस में ही एक जील मिलेगा, उस जील का नाम बताइए, रूस का सबसे बड़ा सहर बलादी, वह ही है, St. Petersburg, बैकाल जील, very good, very good, बैकाल जील, कौन जील है, बैकाल जील, अब आप बताइए, बैकाल जील साइवेरिया में आएगा, एकदम साइवेरिया मे पूरा बर्फ से ढखा रहता है, ध्यान से समझा मेरी ओर, पूरा साइवेरिया बर्फ से ढखा रहता है, उसमें एक बड़ा सा जील है, जिसका पानी एकदम साफ नीले रंका दिखता है, कासा दिखता है, नीले रंका, तो जब आप हवाई जहाज या उचाई से देखेंग बनाईए देते हैं कैसा लगता है पूरा का पूरा साइव एरिया क्या चीज़ है यह तो रूस है रूस अब इसका जो साइव एरिया है पूरी की तरह कैसा है बर्फ से ढखा हुआ है अलागि यूर्वपी साइड में बर्फ चलता है लेकिन जितना भायानक اधर बर्फ है उतना बर्फ कहीं नहीं है तो यह वाला एरिया पूरी तरह से ढख गया है बर्फ से यह हम वाइट कर देते हैं बर्फ से यह पूरा बर्फ है साइव एरिया बर्फ ढगया अब इस बर्फ में कौन सा जील मिलेगा आपको बैकाल जील दुनिया की सबसे गहरी जील कौन सी है बैकाल जील बहुत जादे इसकी गहराई है दुनिया का सबसे गहरा जील बैकाल जील है और इसी बैकाल जील में एक जील है इसी साइवेरिया में एक ऐसे है आपका बैकाल जील, अब आप बताएए, बैकाल जील को हम साइवेरिया की मोती क्यों कहते है, दिख रहा है मोती की तरह, पूरा सफेद एरिया है, उसमें मोती की तरह दिख रहा है, रूस तो लग रहा है जिसे कोनो सियार भाग रहा है, कि बैकाल जील को क्यों कहते हैं रूस करनक्सा दिग रहा है सियार भाग रहा है उदर गोड़ा लग रहा है चलो कोई बात नहीं आगे पढ़ जा किसी को कोई दिक्कत नहीं साइवेरिया की मोती बैकाल जील सबसे घारा जील बैकाल जील सबसे ठंडा जील बैकाल जील साइवेरिया की मोती साइवेरिया कि मोती बैकाल जील साइवेरिया में तो ठंड पढ़ता ही पढ़ता है साइवेरिया के ऊपर यहां पर सबसे भयानक ठंडा पढ़ता है जिसको कहते हैं बर्खोयांस सबसे ज़्यादे ठंडा कहां पढ़ता है बर्खोयांस यहाँ एक परवत है जिसका नाम है बर्खोयांस परवत रूस का सबसे ठंडा परवत कौन सा है बर्खोयांस परवत बर्खोयांस परवत कौन सा परवत बर्खोयांस परवत रूस का सबसे ठंडा सार बर्खोयांस रूस का सबसे ठंडा सार बर्खोयांस मिल गया है मिलेगा ही नहीं आप लोको छोटा सार है ठंडा है माइनस 60 डिगरी पढ़ता है माइनस 80 डिगरी चला जाता है एकनॉमिक्स भी पढ़ाई है सब पढ़ाएंगे बावब मांग पढ़ने में परती फलन पढ़ने में या फिर डेवियेशन पढ़ने में बड़ी इजी होता है एकनॉमिक्स लेकिन जब समझेंगे तब ने तो बहुत हार्ड हो जाता है अब रूस का पुराना वाला नक्सवा खोली है तो रूस का पुराना वाला नक्सा कौन पुराना वाला नक्सा तो जो यूरोप में पढ़ा था रूस का वा एरिया जो यूरोप में पढ़ा था ये वाला एरिया कहा पढ़ा था यूरोप में यूरोप में पढ़ा था ना रूस का निचला भाग जो है न यूरोप में यहाँ पर निचला भाग देखिए यहाँ पर काला सागर मिलेगा और एक और कैस्पियन सागर मिलेगा रूस के निचले भाग में एक और काला सागर एक और कैस्पियन सागर मिलेगा इसमें है कि नहीं देखिए फटा फट पेज इस वाले बुक का पेज नमर 63 अब यूरोप वाले रूस पर जल्दी आज़े फटा फट यूरोप वाले रूस पर आईए फटा फट आउसका सबसे निचला भाग देखिए उसके एक और काला सागर होगा एक और कैस्पियन सागर होगा देखिए हम रंग दिये हैं रूस का तूटना चाहता था रूस से जिस तरह से रूस से कितने देश तूट गए 15 देश वैसे ही रूस से यह तूटना चाहता था चेचन्या क्या तूटना चाहता था चेचन्या लेकिन रूस ने चेचन्या में एतना बं मारा एतना बं मारा जिसका कोई हद नहीं उस समय की बात ह है उनीस सो निनियान वे जब आस्सें अकईस साल पहले रुस का सलाहकार होता था ब्लादिमीर पुतीन वो क्या था सलाहकार था उसने मंच पर आकर घोशना किया क्या दिखें इतना खतरनाक था वो यहाँ चेचनिया के लोगों को हमारे सलाकार है आर्मी को आदेश दिया कि जा के चेचन्या में मारो और कैमरा लगवा के लाइव इंकाउंटर किया मास्कों के लोग खुब खुस क्योंकि बाई कोई भी बदला लेगा खुस अब इसकी लोग चेचन्या को ना रूस क्या काता है कि आतंगवादी संगठन है सब अब ये चेचन्या के लोगों को बड़ी मार मारता है तो चेचन्या के लोग इधर उधर भाग गया है इसी चेचन्या का था एक ठो सचुरा जो फ्रांस में जाके सर काट दिया फ्रांस में जो इस टीचर का जन्नत में चल जाओ गए लेकिन तुमने यह नहीं सोचा कि फ्रांस के लोग किसी दूसरे पर भरोसा नहीं करेंगे किसी दूसरे मजबूर को जिनको देश में लाता जाया मारा जाया कचरा जाया उसको अपने यह रहने नहीं देंगे ऐसा ही ट्यूनिसिया से वो भाग के आ फ्रांस में उबी जाके बम फोर दिया क्या वो लोग रहने देंगे अईसे लोगों को कल को उबी unlock का तो गरी यह इनार्सी लें दिया अर्य तुमने क्या किये ये समझ में नहीं आया बाबा का धाबा जो दिल्ली में है वो हरामी बुढ़्धा कहता है कि हमको मदद की क्या जरूआत थी खुद गौरो वासन आया थे मेरे पास हम तो आराम से थे मेरा पैसा लूट लिया रे हरामी बुढ़्धे तुमने कमाया था तुम कमाया था नहीं न लेकिन वो बुढ़्धा ऐसा नफरत बो रहा है ऐसा नफरत बो रहा है कि हर इंसान गरीब से अब नफरत करने लगेगा हर ढ़ाबा वाले से इंसान को अब नफरत हो जाएगी उसे कोई मदद नहीं करेगा क्यों क्योंकि एक बुढ़्धा के वज़से वही कांड यह कर रहा है यहाँ पर यह चेचन्या से इसको भगाए गया यहाँ जाके बंफोर दिया यहाँ मुसल्मानों में नफरत हो गया त्यूनिसिया से गया मुसल्मानों में नफरत हो गया पूरी दुनिया के मुसल्मान विरोध कर दिये क्या फ्रांस के लोग विरोध की हैं नहीं ये सारा किया धिया तूर्की का है तयबुल अर्दोगान अपने आपको समझते हैं कि हम पैगंबर हैं अरे सशुर्या तुने लात खाएगा सांथ हो जाएगा यहाँ पोलिटिकल लड़ाई को धार्मिक लड़ाई बनाना चाह रहा और पूरी दुनिया में गाली सुनवाएगा लोगों को तो यह चेचन्या समझ में आ गया रूस का निचला भाग क्या का लाता है चेचन्या रूस का निचला भाग क्या का लाता है चेचन्या 90% student doing unnecessary chat, chat off कर दिजए, कोई CBSC बोट का लार का, उसका नाम देखिए को उन बोल रहा है, 90% doing, CBSC बोट का है हो, उसको अच्छा बात है, रोहित कुमार, बहुत अच्छा बात है, 90% student doing unnecessary chat, that's why I am going to close the all chat, so close all chat, yes, सान्ती मैं माता बरण हो गया, सान्त एक दम, कोई chatting, chatting नहीं सुचा, chat पर chat मारता है, सब बाबा का ढाबा वाला है, जलो देखें या, चेचन्या समझ में आगे आगे आपको, तो रूस का overall आपको area हम बता दी है, रूस का निचला भाग चेचन्या था, अगर रूस तूट गिया, दो जगहों को रूस तूटने से बचा लिया था, एक जगह था आपका चेचन्या, इसे उसने तूटने नहीं दिया, अगर तूट जाता, तो USSR 17 देश में तूट था, लेकिन कितने देश में टुटा 15 देश में कालिन गराट को बचा लिया और चेचनिया को बचा लिया आपर आगे बढ़े किसी कोई दिक्कत नहीं रूस को दुबारा बताते हैं रूस एक में ही बताते है रोहित कुमार जी CBSC बोट क्या है बोलते हैं 90% डूइंग बॉइज डूइंग अन्निसेसरी चाट चैट सीवियसी वाला बड़ी तीज अंगरी जी बोलता है हम लोग भी सुरू में सीवियसी अबोड में थे हम अकेले काले थे इसलिए हमको भगा दिया चलिए यह है आपका कौन सा रूस घोडी है सियार भाग सबसे ठंडा परवत बर्खोयांस यहां पर है और यह एस या यूरोप को अलग कर देता है यहां नेवाया जमल्या कचड़ा फेकाता है यह सहर इसका मास्को राजधानी यह सबसे बड़ा सहर इसका नाम क्या है आपका लेनिंग्राड यानि सेंट पीटासबर से एक ट्रें आदि वस्टक ट्रांस साइवेरियन ट्रांस मतलब इस पार से उस पार साइवेरियन मतलब साइवेरिया के इस पार से उस पार साइवेरिया की मोती बैकाल जीर साइवेरिया की मोती बैकाल जीर रूस का निचला सहर चेचन्या रूस में बहुत ही जादे मातरा में हीरे का भ लिए नहीं बहुत ज़ादे है भारत सरकार को भी चाहिए रूस से ही पेट्रोलियं ला देरे रूस से पेट्रोलियं लाने में मिला दीजे, तनी सा तो हिलना है इसका होग या रूस से मिल जाएगा तो हम लोग को रूस से गैस पाइपलाइन भी आ सकता है, आगे बढ़े किसी को कोई दिक्कत नहीं रूस में और यूरोप के अब छोटका छोटका देश को देखते हैं छोटका छोटका देश रूस का, उन छोटकों को अलग से बता देते हैं, देखें हैं, इसमें छोटका छोटका कौन देश है, एक बेनेक्स देश में एक लगजम बरग है, बेनेक्स देश में यहाँ से लगजंबर्ग है, वाइट से दिखाते हैं, भवकेग अच्छा से, यह कौन सा होगे है, लघजंबर्ग, एक यहाँ पर मोंजाख को, यहाँ पर अंडोरा, यहाँ पर मोंजाख को, सेंड मारीनो, यहाँ पर वेटीकन लिटिकन सीटी नीचे में माल्टा, यह तीन गों बड़ी फेमास है सब, देखें, यह नीचे वाला माल्टा, यह वेटिकन सीटी, सेंड मारीनो, और ये वाला अपका मोनाको, तो सबसे ज़्यादे चोटका देस जो है सब ने, यूरोप में मिलें गे सब और इटली के पास में मिलते हैं से किसके पास इटली के पास इटली के पास चार को मिलेगा इटली के एक कोना इसको न कौन सा मिलेगा भाई आपको मोनाको और इसको यहां पर सेंट मेरीनो निच्वा में वेटिकन सिटी एकदम नीचे माल्टा यह देखें यह कौन सा हो गया मोना cain暦 मर्रिन झाकंत सेंट मारिन्ओ डॐन इकश्विआ इस्पेन फ्रान्स्स आीध अश्त्रेश को ट्रीका और नीचे उल बbersması में माल्टा स्वीरा के सी द्रीक शेवर्ट शेवर्न एफ और पर चीशनाद में लाजैम बर та आम आपको सब दिखा देते है इस लाकसा में इटली है यहां इटली है इटली के नीचे यहां मोनाको मिला इटली के नीचे मोनाको। इटली की सैट देखेंगे 새 का साण मारीनो घेन आ गде मेटीकन सिटी ग्वेटीकन सिटी से नीचे आएँगे सब अन्हें A माल्टा मिल गया यह छोटे छोटे देश है यूरोप के यह छोटे छोटे देश किसी को कोई दिक्कत नहीं यूरोप के बड़े देश हो गया सब यूरोप के छोटे देश हो गया सब यह आपके छोटे देश छोटे देश के ग्रूप देखें फ्रांस के ऊपर में फ्रांस के नीचे में, कैसे याद रखेंगे, देखेंगे, छटकन को याद रखेंगे, फ्रांस के उपर लगजेंबर, फ्रांस के नीचे एंडोरा, दूगोदे से याद कर लिजेगा, अपने से याद होगे, फ्रांस के उपर लगजेंबर, फ्रांस के नीचे एंडोरा, फ्रांस के तो Vatican City Malta Vatican City Malta Vatican City और Malta इस अब छुटका-छोटका देश का कोई विशेस्टा नहीं अब एक और देश मिलेगा आपको Lecestein Lecestein सब छुटकन-छुटकन को अलग से देखते चलिए Lecestein अब फ्रांस से देखे Monaco Italy के उपर Lecestein Italy के इधर Saint Marino Italy के पास आपका Vatican City Italy के नीचे Malta इस अ सुरा छोटका-छोटका बड़ी खचरा है यह Malta Vatican City Saint Marino Lecestein Monaco Andorra Luxembourg यह आपको देश जो है सात्गो यह बड़ी छोटे-छोटे हैं सर disturb करता है सा France के उपर अंसर देंगे France के उपर France के उपर Luxembourg France के नीचे Andorra France के उपर Luxembourg France के नीचे Andorra Italy के उपर Leccesteen इधर में Monaco उधर में Saint Marino नीचे Vatican City एकदम नीचे Malta एकदम नीचे Malta चलिए ऐसे देखिए Practice के लिए ऐसे देखा जाता है यह France है France और इधर में आपको इस तरह से मिलेगा यह सेप में Italy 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 यहाँ पर उपर में Luxembourg नीचे में Andorra Italy के इस साइड में Monaco Italy के उपर में Luxembourg Leccesteen Italy के इस साइड में Send Marino Italy के यहाँ पर Vatican City और नीचे में Malta तो एक, दो, तीन, चार, पाँच पाँच गो तो इटली से घुरी आके है सब दूगो यहाँ पर पांदू साथ यह छोटका छोटका देश याद रखेंगे यूरोप में कितने देश है Start कीजे सब की गिनती आपको गिन के लाना है यूरोप के सारे देशों को साइड में लिखना है आपको एक copy ले लिजेगा इसे पतली शीक्मान लिजेए अइसे तो copy नहीं यहाँ कोई copy नहीं यहीं दिखाएं कर कोई copy लिजेगा उसमें उसमें एसिया के सारे देशों को लिखेगा group by group, आसियान हो गया, सार्क हो गया, Middle East हो गया, Central Asia हो गया, काकेसास हो गया, सब का नाम, फिर उसी तरह यूरोप के सारे देशों का नाम, और उनके सामने उनकी राजधानी, बहुत बड़ा होता है, अब इतना बड़ा होता है, इसको बार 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 आपको revise कराते रहेंगे, बहुत लंबा हो जाएगा, इसलिए आप लोग का काम है, कि आप याद करके आएगे, और material में भरके आएगे, बाकी जो बचेगा, उसको कल भरवाएगे, आज के लिए अतना, आज यूरोप कम्प्लीट करा दिये, यूरोप को आप कम्प्लीट देख लिए हैं आज, आज दुबारा आप यूरोप को हम ये revision करा देते हैं, देखिए, नाडिक कंट्री में कौन-कौन आते हैं सब, उधर से उठाएंगे, Greenland, Iceland, Norway, Sweden, Finland, Denmark, सब्सक्तिन, Norway, Sweden, Finland, Denmark, इसमें कौन सा नहीं आता है, सकेंदेनेजियाई इ में कभी-कभी तब Finnland, बाल्टीक में तीन, कौन-कौन, एस्टोनिया, लातीविया, लिथवानिया, दुत्टीभी सीध वाले में, पोलेंड जर्मनी, बेनेक्स में, बेलजियम, नीदरलेंड डगजंबर, ब्रिटेंड में, ब्रिटेंड में कौन कोन आता है, इंगलेंड, वेल्स, स्कॉटलेंड, इनाटेट किंडम में, इंगलेंड, वेल्स, स्कॉटलेंड, उत्री आयरलेंड, एमराल्ड दीप पर कितने आते हैं Ireland और उत्तरी आर्लेंड नीचे आएंगे France नीचे आएंगे France किसानों वाला देश हो गया France France पूर्टगाल किस पर आते हैं सा आइबेरिया प्राइडीप पर यहां देखेंगे तो यहां मिलेगा स्वीटिजर लेंड आस्ट्रिया स्वीटिजर लेंड और आस्ट्रिया स्वीटिजर लेंड और कौन सा आस्ट्रिया स्वीटिजर लेंड और आस्ट्रिया उसके बगल में तीन देश देखें हंगरी स्लोवाकिया चेक गडराज हंगरी स्लोवाकिया चेक गडराज अब नीच में बालकन प्राइदीप कौन-कौन स्लोवेनिया, क्रोएसिया, बोजनिया, सर्विया, क्रोएसिया, स्लोवेनिया, क्रोएसिया, बोजनिया, हर्जोगोविनिया, सर्विया, मॉंटिनेगरो, कोसाओ, अल्बानिया, मेसिडोनिया, ग्रीस, थरेस, बुल्गारिया, रोमानिया इधर तीन ठोबीना नाम का मॉल्डोवा, यूकरेन, बेलारूस इसके अलावे अगर आप देखेंगे इसके अलावे तो छोटे छोटे देश में फ्रांस के उपर लक्जेंबर, नीचे में एंडोरा, इटली के उपर लेचस्टीन इस साइड में मोनाको, इस साइड में संट मेरिनो, नीचे वेटिकन सिटी और नीचे में माल्टा यह याद हो गए अपो, एसिया में अगर देखेंगे तो एसिया का दुबारा रिवाइस करें आपनो, एसिया को finish कीजिए एस या ओले को रिवाइस कीज़े कौन कौन नीचे में मालदीब, सिरलंका, भारत, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, नेपाल, भुटान, बंगलादेश ये कौन से हो गया है सार्क हो गया सा आसियान में कौन से हो गया मयामार, थाइलेंड, लावस, कंबोडिया, वियतनाम, मलेसिया, सिंगापूर, बुर्नेई, फिलिपीन, तिमोर, लिस्ट ये हो गया इसमें उपर देखेंगें है चीन, मंगोलिया, उत्री कोरिया, दक्षिड कोरिया, ताइवान, जापान उस साइड में हो गया सब सेंटरल इसिया में कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, ताजिकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, उजबेकिस्तान काकेसस में जार्जिया, अर्मेनिया, आजर्बाजान Middle East में तुर्की, साइपरस, सीरिया, लेबनान, इजराहिल, फिलिस्तिन, जार्डन, मिस, सौधी अरब, यमन, ओमान, युई, कतर, भरेन, कुवैत, इराक, इरान खतम हो गए सब यहाँ पर कर पहिं अ?